गाइस, इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको बताने वाला हूँ नॉइज़ स्मार्ट वॉच जो है दोस्तों, इसमें आप लोगों को क्या क्या फीचर मिलता है। ये मेरा जो है क्लॉक है यानी स्मार्ट वॉच है, ये नॉइज़ आइकॉन टू है। तो आइकॉन थ्री में लगभग वही फीचर कुछ जो है थोड़ा बहुत डिफरेंस है, लेकिन आप लोगों को क्या फीचर मिलते हैं चलिए आपको दिखाते हैं। तो पहला आप लोगों को फीचर इस तरीके से दिख जाता है, ये जो हो गया टाइम का, यहाँ पे आप देख सकते हो। इसके बाद हम यहाँ पे स्लाइड करते हैं, कितने स्टेप आपने जो है चला है ये स्टेप आपको दिखाता है। और इसके बाद स्लाइड करते हैं डीम लाइट का है। और इसके बाद यहाँ पे जो ब्लड प्रेशर आप ऐसे यानी क्लॉक को पहने रहेंगे तो ये ब्लड प्रेशर आपका बताता है मिनिमम कितना है मैक्सिमम कितना है। ओके, इसके बाद यहाँ पे हम जो नेक्स्ट करते हैं, ये भी दोस्तों ऑक्सीजन लेवल बताता है। इसके बाद हो गया ये जो है वेदर है, यानी फ़ोन से कनेक्ट किए रहेंगे तो यहाँ पे वेदर मौसम का बताएगा। इसके बाद यहाँ पे हम आ जाते हैं, बैक आ जाते हैं। ये बैक बटन का भी काम करती है दोस्तों, ये जो बैक बटन है यानी ये बटन जो है बैक बटन का काम करती है, इस तरीके से आप देख सकते हैं। इसके बाद आप लेफ्ट साइड में स्लाइड करते हो तो इसके बाद यहाँ पे नॉइज हेल्थ है। नॉइज हेल्थ में लगभग वही फीचर आपको मिलेंगे। एक्टिविटी है, एक्टिविटी में आपको यहाँ पे देख सकते हैं जो मैं बता रहा था स्टेप कितना चला वो दिखाएगा। हार्ट रेट है, स्लीप है, कितना स्लीप किया, ब्लड ऑक्सीजन हो गया। इसके बाद बैक आते हैं, स्पोर्ट हो गया। स्पोर्ट पे जब आप क्लिक करते हैं तो यहाँ पे टाइमर वगैरह लगा सकते हैं, जिससे रनिंग कर रहे हो तो रनिंग पर क्लिक करके यहाँ पे क्लिक कर देंगे। अब जैसे ही थ्री होगा, गो होगा, तो तुरंत ये टाइमर स्टार्ट हो जाता है आपके फ़ोन में। आप जितना रनिंग करें स्मार्ट वॉच में, आप जितना रनिंग करेंगे यहाँ पे आपको दिखाएगा। इसके बाद बैक आने के लिए क्लिक करते हैं तो इस पर क्लिक कर देंगे और राइट के सिंबल पर क्लिक कर देंगे, ये जो है बैक हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे सभी प्रकार के फीचर हैं, बहुत से जो है यानी हेल्थ से रिलेटेड हैं, कहीं भी स्पोर्ट से रिलेटेड हैं, कोई भी लगा सकते हो। इसके बाद बैक आते हैं, मैसेज है आपका, आपके फ़ोन से जो कनेक्ट रहेगा, जो भी मैसेज वगैरह रहेंगे यहाँ पे आप देख सकते हैं, नोटिफिकेशन वगैरह। इसके बाद नॉइज़ बज हो गया, आप अपने फ़ोन से कनेक्ट किए रहेंगे, आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन में, आप देख लीजिएगा पूरी जो प्लेलिस्ट आप देख लीजिए, कैसे कॉल करना कैसे नहीं। ये जो है कॉल का फीचर मिलता है, किसी को कॉल कर सकते हो। इसके बाद यहाँ पे वेदर हो गया, कैमरे का फीचर मिलता है। कैमरे का जो दोस्तों फीचर, आप इससे कैमरा से मतलब इस स्मार्ट वॉच के कैमरे से फ़ोटो नहीं ले सकते, इसमें कैमरा ही नहीं रहता है। तो कैमरा होता है आपके फ़ोन में, आप यहाँ से क्लिक करके जो फ़ोन का फ़ोन का कैमरा ओपन किया, यहाँ से क्लिक करेंगे तो फ़ोन में जो फ़ोटो कैप्चर हो जाएगा। ओके, इसके बाद जो है नेक्स्ट फीचर म्यूजिक का, आप जो यहाँ से म्यूजिक प्ले कर सकते हैं अपने जो इस स्मार्ट वॉच में, वो म्यूजिक आपके फ़ोन में रहेगा, प्ले होगा तो यहाँ पे भी सुनाई देगा, और चाहते हैं वहाँ पे सुनाई दे तो वहाँ पे सुनाई देगा फ़ोन में। इसके बाद क्लॉक का फीचर है, क्लॉक मतलब ये है जो है अलार्म वगैरह, स्टॉप वॉच वगैरह आप यहाँ पे लगा सकते हैं। बैक आते हैं, ब्रेथ का यहाँ पे कुछ जो है ज़्यादा यूज नहीं है। इसके बाद बैक आते हैं, ए आई वॉइस है यानी इंटेलिजेंस वॉइस है। इसके बाद गेम है, इसमें दो प्रकार के आपको गेम मिलते हैं, आप यहाँ पे गेम खेल सकते हैं, तो इस तरीके से आप लोग देख सकते हैं। इसके बाद बैक आ जाते हैं।
और यह भी एक गेम है। तो इसके बाद यहाँ है सेटिंग का ऑप्शन। सेटिंग में आप लोगों को क्या मिलता है, जैसे कि वॉच फेस, इसका जो है वॉलपेपर वगैरह चेंज करना है, आप अपना फ़ोटो भी लगा सकते हो, वो स्मार्ट वॉच से यानी फ़ोन से अपने लगाएंगे तो कैसे लगाना है आपको इस पर भी वीडियो मैंने बताया हुआ है, बनाया हुआ है, आप देख सकते हो। इसके बाद आप लोगों को चलिए नेक्स्ट दिखाते हैं कौन सा फीचर है। सेटिंग में आ गए, वाइब्रेशन एंड रिंग कर सकते हैं, यहाँ पे स्क्रीन का ब्राइटनेस कम ज़्यादा कर सकते हो। अबाउट है, अबाउट में मैं आपको दिखा देता हूँ, यही मेरा मॉडल है यानी स्मार्ट वॉच का, आप देख सकते हैं noise icon to phone. Okay, इसके बाद यहाँ पे एक बार बैक आते हैं, यहाँ पे सेटिंग का हो गया। इसके बाद यहाँ पे और कोई फीचर आप लोगों को यहाँ पे नहीं मिलता है, बस इतना फीचर यहाँ पे मिलता है। इसके बाद हम जो है नेक्स्ट आते हैं, जैसे बैक आते हैं और इस तरीके से स्लाइड करते हैं नीचे से ऊपर की तरफ। तो यहाँ पे डार्क मोड हो गया, सॉरी जो डी एन डी एक्टिवेट यानी do not disturb. और इसके बाद ये हो गया लाइट का, स्क्रीन लाइट आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। और इसके बाद फ़ोन फाइंडर हो गया, आप इस पर क्लिक करेंगे, आपके यहाँ पे दोबारा क्लिक करेंगे तो आपका फ़ोन रिंग करने लगेगा, जिससे भी आपका स्मार्ट वॉच कनेक्ट रहेगा। देख सकते हैं साइड में मेरा फ़ोन रखा है, ये रिंग करने लगा। ओके, इसके बाद है सेटिंग का ऑप्शन। आप जो सेटिंग में वही चीज़ जो मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है। और यहाँ पे फ्लैश लाइट का ऑप्शन मिलता है आपको, स्क्रीन फ्लैश लाइट, इस पर क्लिक कर देंगे स्क्रीन व्हाइट हो जाएगी, यानी रात वगैरह में आपको बहुत ही ये जो दोस्तों अभी यहाँ पे कम दिखा रहा है, लेकिन रात में आप यूज करेंगे तो काफ़ी जो है स्क्रीन लाइट आपका प्रभाव डालेगी। यहाँ पे नोटिफिकेशन है, नोटिफिकेशन साइलेंट करना है, वाइब्रेशन में लाना है, यहाँ पे आप ला सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे हमें दोस्तों कोई और जो है फीचर लगभग नहीं मिलता है, जितने भी फीचर थे लगभग यही है। और एक चीज़ और आपको यहाँ पे नोटिफिकेशन पैनल आप जो है स्लाइड कर सकते हो, जैसे यहाँ से नोटिफिकेशन कोई आया आपके फ़ोन में तो यहाँ पे आप रीड कर सकते हैं व्हाट्सअप वगैरह वगैरह पे। तो यही इतना फीचर आप लोगों को मिलता है, बाकी कोई और एक्स्ट्रा फीचर नहीं है। बाकी अपडेट होते रहता है, या आप स्मार्ट वॉच को अपडेट करते रहेंगे अपने फ़ोन के द्वारा तो कभी और फीचर भी ऐड हो सकता है। अगर आपको वीडियो इंपॉर्टेंट लगा हो, वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।